आज हम frequency modulation slash demodulation को study करेंगे लेकिन code के साथ नहीं उसके blocks को कैसे हम design कर सकते हैं simulink के उपर ये चीज़ आज हम study करेंगे तो जो जो चीज़े हमें सबसे पहले required हैं हम वो एक नए block पे पहुंचा देते हैं एक का चीज़ एक नहीं? झाल झाल पिर इन सब चीजों को तर्तीब में जिस तरह आपके सामने ब्लॉक है इस तरह तर्तीब में रख लें ठीक है कनेक्ट कर लें फिर मैं आपके बाद हर एक ब्लॉक आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि उसके अंदर परामिटर्स आपने का सेट करने है ठीक है साइन वेव के ब्लॉक के अंदर आपको ये परामिटर्स सेट करने है फिर्स्ट गेन जो है उसमें ये परामिटर्स सेट करने है कॉंस्टेंट कुछ है इंटिग्रेटर के अंदर आपको परामिटर्स इस तरह सेट करने है और ट्रिग्नमेट्रिक फंक्शन आपने साइन जिक्यों रिग्नली होता है इस ब्लॉक के अंदर सो कॉस पर कर देने ठीक है मैट्रिक्स मॉल्टिप्लायर इसके बाद एनलोग फिल्टर डिजाइन और कंटिनियूस टाइम वोल्टेज कंट्रोल ऑसिलेटर वी सी ओ तो जब सारे ब्लॉक्स आप कनेक्ट कर लेंगे जिस तरह के आपको नजर आ रहे हैं और वही परामेटर्स रखेंगे जो के मैंने रखे हुएं तो जब मैं इसको रन करूंगा इस सिमिलेशन को तो स्कोप पर जाके आप देखेंगे तो आपको क्या मिलना चाहिए फ्रिक्वेंसी मॉडिलेशन अगर आज के लेक्टर से आपने कुछ नया सीखा है तो उसे दूसरों तक लाज़मे पहुंचाएं जहां रहें खुछ रहें आबाद रहें अल्ला हाफिज झाल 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 झाल